Hello friends, uttarakhand gk की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आपके सिलेबस में मेंशन एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसको कहते हैं प्रागैतिहासिक_काल, उसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में अक्सर पूछे ही जाते हैं, तो जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसी को हमने यहाँ पर शामिल किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। राज्य के विभिन्न स्थलों से प्राप्त होने वाले पाषाण कालीन उपकरण जो है गुफा, शैलचित्र, कंकाल, मृदभांड या धातु उपकरण प्रागैतिहासिक_काल में मानव निवास की पुष्टि करते हैं। यानी जो हमें खुदाई से या जो भी शैलचित्र या इस तरह का जो चीज़ें मिली हैं उसी के आधार पर हम अनुमान लगाते हैं कि उत्तराखंड में मानव निवास था, यानी लोग यहाँ रहते थे। उसमें से मेन मेन पॉइंट्स जो आपके एग्जाम में आते हैं उन्हीं को हम यहाँ पर डिस्कस करने जाते हैं। पहला है लाखू गुफा। लाखू गुफा कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। लाखू गुफा की खोज उन्नीस सौ अड़सठ यानी नाइनटीन सिक्सटी एट ईस्वी में डॉक्टर एम पी जोशी ने की थी। किसने की थी? डॉक्टर एम पी जोशी ने की थी लाखू गुफा की खोज। लाखू गुफा अल्मोड़ा के बाड़े छीना के पास दल बैंड में स्थित है। लाखू गुफा सुयाल नदी के तट पर स्थित है। कई बार पूछा जाता है लाखू गुफा किस नदी के तट पर स्थित है, तो आपका जवाब होगा सुयाल नदी के तट पर स्थित है। लाखू गुफा से जो पशुओं मानव के जो शैलचित्र मिले हैं वो रंगीन हैं। लाखू गुफा के शैलचित्रों में तीन प्रकार के रंगों का प्रयोग किया गया है। यहाँ पर भी पूछा जाएगा तीन प्रकार के रंगों का प्रयोग किया गया, चार प्रकार के ऐसे पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है लाखू गुफा के शैलचित्रों में से जो है तीन प्रकार के रंगों का प्रयोग किया हुआ एविडेंस मिलता है। विभिन्न पशु पक्षियों का चित्रण भी मिलता है इसी लाखू गुफा में। लाखू गुफा के शैलचित्रों की तुलना मध्य प्रदेश के भीमबेटका के चित्रों से की जाती है, यानी लगभग उसी तरह से मिलता जुलता यहाँ पर ये पाया गया है। मानव आकृतियों के आ, को अकेले या समूह में नृत्य करते हुए दिखाया गया है, यानी आ, उस जो चित्र हैं उसमें आ, कुछ लोग डांस करते हैं ग्रुप में, कभी अकेले में, ऐसे करके दिखाया गया है। इससे पता चलता है कि वहाँ पर आ, उस टाइम में यानी एंशिएंट टाइम में ये लोग मनोरंजन के लिए किस तरह से डांस वगैरह किया करते थे। यहाँ नागफली के आकार का एक भव्य शिलाश्रम भी मिला है। तो ये थे लाखू गुफा से इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो आपके एग्जाम में आते हैं। अगला आता है ग्वारख्या गुफा। ग्वारख्या गुफा जो है चमोली जिले में आ, के जो है डुंडी गांव के अलकनंदा तट पर स्थित है। तो यहाँ पर भी पूछा जाता है जो ग्वारख्या गुफा है किस नदी के तट पर स्थित है, तो आपको ये ध्यान रखना अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। यहाँ पर मानव, भेड़, बारहसिंघा के 41 रंगीन चित्र मिले हैं, जिसमें जो है आठ चित्र मानव के ही थे। ग्वारख्या चित्रों में मुख्य रूप से पशुओं का को हाँकते हुए भगाना दिखाया गया है, यानी पशु को हाँक रहे हैं ऐसा दिखाया गया है। ग्वारखा गुफा को पुरातत्वविदों की नज़र में लाने का जो श्रेय है राकेश भट्ट को है। जैसा कि आपको पता है कि गुफाएं या इस टाइप की चीज़ें जो होती हैं, कोई लोकल पर्सन बताता है कि यहाँ पर ऐसी चीज़ें हैं तो पता चलता है। तो अगर पूछा जाए ग्वारखा गुफा को जो पुरातत्वविद थे उनके नज़र में लाने का श्रेय किसको जाता है, तो राकेश भट्ट को जाता है। अगला जो पुरास्थल है आपका किमनी गांव है। चमोली के धराली के पास पिंडर नदी नदी के तट पर किमनी गांव स्थित है। तो यहाँ पर पूछा जाएगा कि किमनी गांव कहाँ पर स्थित है, तो आप बताएंगे पिंडर नदी के तट पर, जो कि चमोली में पड़ता है। यहाँ से सफ़ेद रंग के चित्रित हथियारों और पशुओं के शैलचित्र प्राप्त हुए हैं। पूछा जाएगा सफ़ेद रंग का जो चित्रित हथियार या पशु के शैलचित्र कहाँ से मिले हैं, तो किमनी गांव से मिले हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगला आता है मलारी गांव। मलारी गांव भी चमोली जिला में ही स्थित, तिब्बत सीमा पर स्थित एक प्लेस है कह सकते हैं। गढ़वाल विश्वविद्यालय ने वर्ष 2001 और 1983 में मलारी गांव का सर्वेक्षण किया था और यहाँ एक पशु का पूर्ण कंकाल मिला, जिसकी पहचान हिमालयी जो पशु है जुबू के तौर पर की गई। और मलारी गांव से ही काले और धूसर रंग के चित्रित मृदभांड भी मिले हैं। तो अगर पूछा जाता है काले और धूसर रंगों से चित्रित मृदभांड कहाँ से मिले हैं, तो मलारी गांव। मलारी गांव से ही 5.2 किलोग्राम के सोने का मुखावरण भी के साथ साथ नर कंकाल व मिट्टी के बर्तन, ये बर्तन पाकिस्तान के स्वात घाटी से के शिल्प से के समान है, वो मिलते जुलते हैं, वो यहाँ से मिले हैं। तो अगर पूछा जाता है कि 5.2 किलोग्राम सोने का मुखावरण कहाँ से मिला है, तो आपका मलारी गांव, आपको ये ध्यान रखना है। शिव डबरियाल जो है 1956 में यहाँ पर समाधान की भी खोज की थी। राहुल सांकृत्यायन ने इन सबों को खस प्रजाति के लोगों का बताया, जो अभी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया, जो खस प्रजाति, तो उनके अवशेष के रूप में कहा जा सकता है, समाधान के रूप में उनको बताया जाता है। अगला जो पूरा स्थल है आपका लोयथाप है। लोयथाप जो है अल्मोड़ा जिला में स्थित है। लोयथाप से लाल रंग से चित्रित तीन शैलाश्रय मिले हैं। यह यहाँ के जो शैल चित्रों में मानव के शिकार करते हुए या हाथ से हाथ में डाल करके डांस करते हुए चीज़ों को दिखाया गया है। तो अगर पूछा जाता है कि मानव शिकार करते हुए यानी या हाथों में हाथे डाल करके नृत्य करते हुए शैलचित्र कहाँ से मिले हैं, तो वह है लोयथाप से मिले हैं। आपको ध्यान रखना है। अगला इम्पोर्टेंट जो है आ, पुरास्थल है आपका पेटासय, पेटासल सॉरी पेटसाल। पेटसाल ये अल्मोड़ा जिला में स्थित है। अल्मोड़ा के पेटसाल और पूर्णकोट के गांव के बीच, पुनाकोट के गांव के बीच में कफरकोट से प्राप्त नृत्य मानवकृतियां कत्थई रंग की मिली हैं, यानी यहाँ पर जो नृत्य करते हुए आकृतियों के चित्र मिले हुए हैं कह सकते हैं। तो यह पेटसाल है। अगला है फड़का नौली, ये भी अल्मोड़ा जिला में स्थित है और फड़का नौली और पेटसाल स्थलों की खोज का श्रेय जो जाता है डॉक्टर यशोधर मठपाल को दिया जाता है, यानी इन्होंने इसकी खोज की थी। पेटसाल की खोज जो है 1989 ईस्वी में और फन को फकड़ा नौली की खोज जो है 1985 में की गई थी। ये दोनों स्थल सुयाल नदी के तट पर स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है फड़का नौली से तीन शैलाश्रय प्राप्त हुए हैं, शैलाश्रय प्राप्त हुए हैं। अल्मोड़ा के कालामाटी और मल्लापनाली नामक स्थान पर भी प्रागैतिहासिक काल के शैलचित्र मिले हैं। अगला है फल सीमा। फल सीमा भी आपका अल्मोड़ा जिला में स्थित है। अल्मोड़ा के फल सीमा से योग और नृत्य मुद्रा में मानव आकृतियां मिली हैं, यानी योग करते हुए और नृत्य करते हुए आकृतियां मिली हुई हैं। फल सीमा से दो चट्टानें हैं यहाँ पर, जो कि दो कप मार्क भी यहाँ से मिले हैं। तो इतने फैक्ट्स आपको याद रखना है। रामगंगा घाटी जो है, रामगंगा घाटी से पाषाणकालीन शवग्रह शवगार सॉरी अप और कप मार्क मिले हैं। नेक्स्ट है आपका बनकोट। पिथौरागढ़ जिले के बनकोट क्षेत्र में आठ ताम्र मानव आकृतियाँ मिली हैं। बनकोट से ताम्र पत्र आकृति की खोज जो है 1989 में हुई थी। राज्य में ताम्र उपकरण वनकोट और बहादरा स्थलों से प्राप्त हुए हैं। बनकोट ताम्र पत्र को अल्मोड़ा के राजकीय संग्रहालय में रखा गया है। अगला आता है हुडली। हुडली जो है उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। यह है यमुना घाटी में स्थित है, कह सकते हैं। उत्तर काशी जनपद में यमुना घाटी में स्थित है। और हुडली से प्राप्त जो शैल चित्रों में नीले रंग का प्रयोग किया गया है, ये आपको याद रखना है। अगर पूछा जाता है कि नीले रंग का प्रयोग कहाँ पर किया गया, किन शैल चित्रों में किया गया है, तो हुडली है। तो इस तरह से आज का जो ये था वीडियो जिसमें कि पुरातत्व स्थल से संबंधित क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यदि मेरे द्वारा बताई गई चीज़ें आपको समझ में आ गई तो आप वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह का नए नए अपडेट्स आपको मिलता रहे।